हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे ये tasty सी mithai. इस mithai को आज हम सिर्फ तीन चीज़ों से बनाएँगे और ये घर में ही मिलने वाले सामानों से बनकर तैयार हो जाती है। बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही tasty है। तो रक्षाबंधन आने वाला है, आप रक्षाबंधन पे इस mithai को बनाकर खा सकते हैं। आप जिसे भी इस mithai को बनाकर खिलाएँगे तो वो यकीन नहीं कर पाएगा कि इस mithai को आपने घर में ही बनाया है और घर के ही सामान से ये जल्दी से बनकर तैयार हो गया है। अगर आप बिगनर्स हैं तो आप भी इस mithai को बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं इस mithai को। तो इस mithai को बनाने के लिए आप कोई भी एक कप या कटोरी को मेज़रमेंट के लिए सेट कर लें और फिर सारा मेज़रमेंट आप उसी से ले लें। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले एक बाउल ले लिया है और यहाँ इसमें लेंगे हम वन एंड हाफ़ कटोरी मूँगफली। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी को मेज़रमेंट के लिए सेट किया है और उसी से मैंने यहाँ पर डेढ़ कटोरी मूँगफली ले ली है। तो मूँगफली की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं और उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा पानी और मूँगफली को हम अच्छे से धो लेंगे। तो हमें यहाँ मूँगफली को एक मिनट के लिए थोड़ा अच्छे से मसल मसल कर धो लेना और इसी प्रोसेस को हमें एक से दो बार के लिए कर लेंगे, जिससे कि जो मूँगफली है वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। अगर आप चाहें तो इस प्रोसेस को आप स्किप भी कर सकते हैं और इसके बाद इसका सारा पानी ड्रेन करके इसे थोड़ी देर छन्नी में रख लेंगे। आप चाहें तो इसे कपड़े पर सुखा सकते हैं। तो मैंने इसे छन्नी में ही सुखा लिया था और अब इसके बाद गैस पर एक पैन रख लेंगे और उसके बाद इसे हम लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तो आप अगर चाहें तो इसे जो ये प्रोसेस है इसे आप स्किप कर सकते हैं और डायरेक्ट भी मूंगफली को भूनकर तैयार कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इस तरह से मूंगफली को भूनेंगे तो ये मूंगफली के जो छिक्कल हैं वो बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं और ज़रा भी इसमें मूंगफली में छिक्कल नहीं बचता है। इससे मूंगफली का जो छिक्कल है थोड़ा सॉफ्ट होता था और जब हम इसे भूनते हैं तो ये बहुत ही जल्दी निकल कर बाहर आ जाता है। अब हम इसे ऐसे ही ठंडा होने देंगे और उसके बाद दोनों हाथों से इसे मसल कर इसके छिक्कल निकाल लेंगे और छन्नी से जैसे मैंने इसको छान कर तैयार किया है ऐसे ही आप छन्नी से इसे छान कर तैयार कर लें। ये बहुत ही जल्दी छिक्कल इसके अलग हो जाते हैं और उसके बाद इसे हम मिक्सर जार में डालेंगे। साथ ही इसमें हम पाँच से छः काजू भी डाल देंगे और इसका एक बारीक सा पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसे बारीक पीस लिया है। ध्यान रहे कि आपको मिक्सी को रोक रोक कर चलाना है जिससे कि जो ये मूँगफली है इसमें से ऑयल रिलीज़ ना हो और ये अच्छे से पीस कर तैयार हो जाए। इसके बाद गैस पर हम एक कढ़ाई रख लेंगे और इसमें हम डालेंगे तीन चौथाई कटोरी से चीनी। तो यहाँ पर जितनी भी आप मूँगफली लें उसका आधा आप चीनी ले लें और जितनी आप चीनी लें उसका आधा आप पानी ले लें। तो यहाँ पर लगातार चलाते हुए मैंने इसकी हमें एक तार की चाशनी बनानी है तो हमें इसे बीच बीच में चेक भी करते रहना है कि चाशनी तैयार हुई या नहीं। हमें सिर्फ एक तार की चाशनी बनाकर तैयार करनी है।
तो जो ये चाशनी है बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है, इसलिए आपको इसे बार बार चेक करते रहना है। तो यहाँ पर तार बन गया है तो बस हमने जो मिश्रण बना कर रखा था उसे हम इसमें डाल देंगे और इसे हमें लगातार चलाते हुए मिक्स करना है और गैस की फ्लेम को हमें लो रख लेना है, क्योंकि हमें इस मिश्रण को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है। अगर आप इसे ज़्यादा भूनेंगे तो मूँगफली का जो ऑयल है वो रिलीज़ हो जाएगा और जो हमारी बर्फ़ी है वो ऑयली ऑयली सी हो जाएगी। तो बस इसको हमें गैस की फ्लेम को लो रखकर सिर्फ इसको हमें अच्छे से मिला लेना है। ये मिक्स हो जाए बस इतना ही हमें इसे मिलाना है, इससे ज़्यादा हमें इसे पकाना नहीं है। तो जो ये मिश्रण है वो अब अच्छे से मिल गया है और ये जो मिश्रण है अच्छे से सूखा है, इसे हमें इससे ज़्यादा नहीं मिलाना है। इसी समय हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसके बाद हम इसे थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ देंगे। और अब इसके बाद जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे या प्लेट में आप जिसमें चाहे उसमें निकाल सकते हैं। तो मैंने इसे बाउल में निकाल लिया है और उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर का फूड कलर लिया है। आप चाहें अपने पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं या चाहें तो आप कलर को स्किप भी कर सकते हैं। तो बस मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है और उसके बाद हम एक ट्रे ले लेंगे। ट्रे को मैंने एक बटर पेपर को घी से थोड़ा ग्रीस कर लिया है और उस पर हम इस मिश्रण को डालकर अच्छे से सेट कर लेंगे। तो इसे हमें चम्मच या स्पैचुला आप जिससे भी चाहें उससे इसको दबा दबा कर अच्छे से सेट कर ले। आप इसे दबाएंगे तो ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगी। और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो ये मिश्रण है वो हल्का गर्म होना चाहिए, जिससे कि जो ये हमारे मिश हमारी बर्फ़ी जब हम इसे सेट करें तो ये बहुत ही आसानी से सेट हो जाए। ऊपर से हम इसे कुछ ड्राई फ्रूट से गार्निश करेंगे, तो आप अपनी पसंद के किसी भी ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर सकते हैं। मैंने इसे बादाम से गार्निश किया और उसके बाद इसके ऊपर हम थोड़ा चांदी का वर्क लगा लेंगे, जिससे कि जो हमारी बर्फ़ी है वो दिखने में बहुत ही tasty भी बने और साथ ही दिखने में सुंदर भी हो। तो बस जैसे जितना टाइम हमें इसे सेट करने में लगा है बस उतने ही टाइम में ये बर्फ़ी हमारी सेट होकर तैयार हो जाती है। इस बर्फ़ी को सेट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो बस मैंने इस पर ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश करना करा और उसके बाद इस पर चांदी का वर्क लगाया, उतने में ही ये बर्फ़ी सेट हो गई है। अब इसके बाद इसे हम कट कर लेंगे। तो आप अपनी पसंद से छोटे या बड़े जैसे आपको चाहे वैसे पीस में इसे कट कर कर तैयार कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसे कट कर लिया है और इसके साइड ज़रा से टेढ़े हो रहे थे तो मैंने उसको सीधा कर लिया है और उसको भी कट कर कर अलग कर लिया है, जिससे कि जो हमारी बर्फ़ी है वो दिखने में एक जैसी लगे। अब जो हमने ये साइड बनाकर तैयार रखी है उसे हमें फेंकना नहीं, मतलब उसको हटाना नहीं है और उसको उसका हम फिर से यूज करेंगे। तो मैंने इस बर्फ़ी को बनाकर तैयार कर लिया है। अब जो हमारी जो साइड्स थी उसको हम चॉपिंग बोर्ड पे फिर से निकाल लेंगे और उसे अच्छे से हाथों से मसल लेंगे और इसका एक रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। आप चाहे इसे किसी और शेप में भी बना सकते हैं। तो मैंने इसे रोल का शेप दिया है और उसके बाद हम यहाँ पर थोड़े से भुने हुए तिल ले लेंगे और उस पर इसको अच्छे से रोल कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर कोई ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं या चाहें तो नारियल का बुरादा भी लेकर इसको उससे उस पर रोल कर सकते हैं। इससे ये दिखने में सुंदर लगेंगे और खाने में tasty भी होंगे। और बस लीजिए हमारा रोल भी बनकर तैयार है और इसे हम कट कर लेते हैं। अगर ये थोड़ा सा इसका शेप अच्छे से ना आए तो आप थोड़ा सा दबाकर अच्छे से शेप दे दें और लीजिए तैयार हो गए हमारा tasty सा ये रोल। और लीजिए तैयार हो गई हमारी tasty सी ये mungfali ki barfi. तो ये बर्फ़ी बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है, खाने में बहुत ही tasty है और इसे हमने बहुत ही जल्दी बनाकर तैयार कर लिया है। आप अगर इस बर्फ़ी को बनाकर खाना चाहते हैं तो आप पहले से मूँगफली को भून कर रख सकते हैं और जब भी आपका मन कुछ खाने का हो तो आप इसे फटाफट से बनाकर खा सकते हैं। तो रक्षाबंधन में भी आप इस mithai को बना सकते हैं और बर्फ़ी बहुत ही सॉफ्ट के साथ साथ tasty भी बनी है। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।